Welcome guys यार, कैसे हैं आप सब लोग। वैसे मेरा बुरा समय कभी ख़त्म ही नहीं होता, मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ। 2-3 दिन पहले ही मैंने बैंक अकाउंट खुलवाया था और ट्रांजैक्शन पिन सेट किया था। मैं ट्रांजैक्शन पिन ही भूल गया हूँ, मेरा अकाउंट लॉक्ड हो चुका है। अब मुझे दोबारा से यार बैंक का चक्कर लगाना पड़ेगा और मेरी दूसरी भी एक परेशानी है, पर सभी को बता कर वैसे मैं क्या ही करने वाला हूँ। गाइस यार बिना देरी के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। एपिसोड की स्टार्टिंग में शीला कहते कि फोर रॉयल किंगडम को ना 4 सील दी गई थी उन्हें सुरक्षित रखने के लिए, और डार्क सनर शीला के पास आता है और कहते कि ये चीज़ है क्या। प्रिंसेस शीला कहते कि ये चीज़ मेरी मॉम की आखिरी निशानी है। और ये बात सुन के मिनिस्टर कहते कि हमें लगा कि ये आखिरी सील होगी क्योंकि इसे आप हमेशा पास रखती है और अक्सर न छूती रहती है। और प्रिंसेस शीला कहती कि ऐसा नहीं है, आखिरी सील एक ऐसी जगह पर छुपाई गई है जहाँ पर कोई भी ढूंढ न सके। प्रिंसेस शीला ना सभी को बता देती है और मिनिस्टर कहते कि मैं यकीन नहीं होता, असल में आखिरी सील प्रिंसेस शीला के पेट के अंदर है, ये कैसे हो सकता है। लेकिन हमें लगता है कि कुछ ज़्यादा ही हो गया है। और डार्क सनर कहते कि कोई बात नहीं प्रिंसेस शीला, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। और दूसरी तरफ नहीं दिखाई देती है। नहीं अबिगेल से कहते कि सॉर्सर किंगडम बस एक झूठ था, तुमने हम तीनों को झूठ बोला है। योको को ना गारा की बात याद आती है और गारा ने कहा था कि अगर मैं तुम्हें कहूँ गॉड को कंट्रोल करने का तरीका है, और योको सोचने लगती कि इसका मतलब गॉड को कंट्रोल करने का तरीका नहीं है, शायद गारा को पहले से इसके बारे में पता होगा। लेकिन अबिगेल गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन को जिंदा क्यों करना चाहते हैं, असल में गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन पूरी दुनिया को तबाह कर देगा। तो अबिगेल कहते कि आरसीस नहीं, गॉड गुस्सा हो चुका है, तुमने गॉड को गुस्सा दिला दिया है, अब तुम्हें सजा मिलने वाली है। उन तीनों वेपन के अंदर से ना अजीब से टेंटिकल टाइप की चीज निकलने लगती है। अबिगेल स्पेल कर रहा था, वो तीनों चीजें जुड़ जाती है। अबिगेल के पीछे ना खतरनाक वाला मॉन्स्टर बन जाता है। अबिगेल कहते हैं कि 3 डिमोनिक ट्रेजर की असली पावर उनके एक होने पर होती है। वो मैजिकल रिंग ना उस रोबोट के अंदर घुस जाती है। अबिगेल कहते हैं कि ठीक है, मैं 3 डिमोनिक ट्रेजर की असली ताकत को तुम लोगों को दिखाता हूँ। अबिगेल बहुत ज्यादा हंसने लगता है और रोबोट के अंदर घुस जाता है। अबिगेल की मुंडी बाहर निकलती है। अबिगेल अपनी मुंडी को ना टेढ़ा कर लेता है, मतलब उल्टा कर देता है। लार्स कहते हैं कि आखिर ये बन क्या गया है। अबिगेल कहते हैं कि 3 डिमोनिक ट्रेजर ये काफी ज्यादा खतरनाक वेपन है, ना ही इस पर मैजिक काम करता है और ना ही तलवार काम करता है। डिमोनिक किंग जिसे भी सजा देगा उसकी मौत होगी। इंसान इसे रूहानी सजा कहते हैं। और नहीं कहती कि आखिर तू है कौन। और अबिगेल कहते कि तुम जान के क्या ही उखाड़ लेने वाली हो, ठीक है तुम्हें सजा देने का वक्त आ चुका है। और एनर्जी बीम से अटैक करने वाला होता है। नहीं योको और लार्स को पकड़ती है और वहां से भागने लगती है। अबिगेल उस अटैक को कर देता है लेकिन नहीं बच जाती है। ऊपर से काफी सारे पत्थर गिर रहे थे। वो तीनों आगे बढ़ते हैं, आगे रास्ता बंद होता है और पीछे से अबिगेल आता है और कहते हैं कि भागने का कोई भी फायदा नहीं, तुम लोग मरने वाले हो, तुम लोगों ने मुझसे पंगा लिया है, अब तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। और नहीं सोचने लगती कि यहाँ पर मैं अपनी राजिगन स्वॉर्ड का इस्तेमाल नहीं कर सकती, मुझे करना क्या होगा, मुझे किसी बड़ी जगह पर जाना होगा। अबिगेल अपना रोबोट का बड़ा सा मुंह खोलता है और बीम से एक अटैक करता है। नहीं कहते कि तुम दोनों मुझे ठीक से पकड़ना, मैं एक जंप मारने वाली हूँ। नहीं एक जोरदार जंप मारती है और एनर्जी बीम को डॉज कर लेती है।
यूको कहते कि नहीं, ये किस तरह का मैजिक था। और नहीं कहते कि मुझे मैजिक कहीं से भी महसूस नहीं हुआ, मुझे नहीं पता कि इसने कौन सा स्पेल किया है, क्या ये वो एंशिएंट मैजिक है जिसके बारे में मैंने सुना था। अबिगेल की लेजर बीम किंगडम से बाहर भी निकलती है और नाइट्स का कमांडर कहता है कि वहाँ पर चल क्या रहा है। एक नाइट कहता है कि 3 डिमोनिक ट्रेजर एक हो चुके हैं और बहुत बड़ा राक्षस बन चुका है। नीचे की जमीन हिलने लगती है और अबिगेल बाहर निकलता है। अबिगेल कहते हैं कि आर्सिस नहीं, मैं तुम्हें कहीं पर भी भागने नहीं दूंगा, आज तुम्हारा आखिरी दिन है। और धीरे धीरे करके किंगडम भी टूटने लगता है। सारे नाइट डर के मारे वहाँ से भागने लगते हैं। ऊपर से प्रीस्ट और मिनिस्टर ये फाइट देख रहे थे, अबिगेल को देख रहे थे और मिनिस्टर कहते कि वहाँ पर तो एक क्रिएचर है, उसके ऊपर अबिगेल की मुंडी लगी हुई है। प्रीस्ट कहते कि उसने सचमुच 3 डिमोनिक ट्रेजर को एक कर दिया है, वो मैजिक से बने हुए वेपन से। ये आम इंसानों की स्पिरिट और मांस दोनों को ही खा जाते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने बताया था अबिगेल डार्कनेस से पैदा हुआ है, इसलिए वो आराम से 3 डेमोनिक ट्रेजर को कंट्रोल कर सकता है। अबिगेल के सामने आर्सिस नहीं होती है और अबिगेल कहता है कि तुम भाग रही हो, आज तो मैं तुम्हें खत्म ही कर दूंगा। और वहीं पर योको और लार्स भी छुपे हुए होते हैं और नहीं सोचने लगते कि इस पर ना ही मैजिक और ना ही तलवार का इस्तेमाल होता है, लेकिन मैंने राइजिकन स्वॉर्ड का इस्तेमाल नहीं किया है। यहाँ पर सारी रुकावट भी खत्म हो चुकी है। मैं अपने राइजिकन स्वॉर्ड की ना फुल पावर को यूज कर सकती हूँ। अगर मैं अपनी तलवार से अटैक करूँ तो ये तलवार शायद काम कर सकती है। नहीं अपनी राइजिकन स्वॉर्ड की खतरनाक पावर को रिलीज करती है और सीधे अटैक करती है और थंडर स्ट्राइक लगाती है। अबिगेल चिल्लाने लगता है और नहीं कहती कि साले सड़े हुए अबिगेल, तूने कहा था कि डीमन और डिस्ट्रक्शन को हम अपने मिशन के लिए इस्तेमाल करेंगे, सॉर्सर किंगडम को बनाने के लिए, और पूरी दुनिया के अंदर हम शांति ले आएंगे, लेकिन डीमन और डिस्ट्रक्शन पूरी दुनिया को ही खत्म कर डालेगा। मैं तुझे आज मार डालूंगी अबिगेल। लेकिन तभी अबिगेल अपने हाथ से नई को दबोच लेता है और कहते है कि तुम्हें सचमुच लगता है कि मैं दुनिया में शांति लाने जैसी बकवास चीजों को करूंगा। अबिगेल बहुत ज्यादा हंसने लगता है और कहता है कि डीमन और डिस्ट्रक्शन की पावर से मैं पूरी अर्थ को ही तबाह कर दूंगा। कितना मजा आएगा ना जब दुनिया की सारी आबादी पूरी खत्म होने की कगार पे आ जाएगी, जब गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए पूरी दुनिया को तबाह करने लगेगा। डार्क स्नाइडर बेहुदा, मक्कार और शातिर। उससे अलग तुम तीनों ने तो मेरी मदद की है, तुम तीनों के बदौलत मैं अपने मकसद के बहुत ज्यादा करीब हूँ। अब मैं गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन को जिंदा ही करने वाला हूँ। और दोबारा से नहीं कहते कि आखिर तुम हो कौन। और दोबारा से अबिगेल वही कहता है, तुम जानकर क्या ही उखाड़ने वाली हो। ठीक है आरसीस नहीं, तुम्हारे मरने का टाइम आ चुका है। अबिगेल को नहीं मारता। उससे पहले यहाँ पर डार्क स्नाइडर की आवाज आने लगती है। डार्क स्नाइडर अपने गोलम को एक्टिवेट करता है और गोलम से दीवार तोड़ते हुए खतरनाक वाली एंट्री लेता है। अबिगेल कहते हैं कि साले कमीने डार्क स्नाइडर, तो आखिरकार यहाँ पर आ गया। प्रीस्ट कहते कि तो डार्क स्नाइडर है अपने गोलम के साथ, इसका मतलब अपने गोलम से अबिगेल को हराने वाला है। और डार्क स्नाइडर कहते कि तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी डार्लिंग को छूने की अपने घटिया हाथों से, मैं तुम्हें यहाँ पर जिंदा ही मार डालूंगा। तो सेल्स को पाने के लिए इतना नीचे गिर गया। आशीष नहीं कहते कि डार्क स्नाइडर उस पर तलवार और मैजिक का बिल्कुल भी असर नहीं होता। अबिगेल अपनी हाथ की पावर को यूज करते हुए नई के ऊपर का आर्मर तोड़ देता है और नई के नीचे के कपड़े दिखने लगते हैं। अबिगेल कहते हैं कि साले कमीने डार्क स्नाइडर, पहले तुम डार्कनेस पर राज करते थे, तुम पुनर्जन्म लेने में नाकामयाब रहे, तुम इंसानों के इशारों पर नाचने वाले सिर्फ बंदर बन के रह गए। और डार्क स्नाइडर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं और कहते हैं कि तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे डार्लिंग के ऊपर के कपड़े फाड़ने की। ऊपर मिनिस्टर कहते हैं कि डार्क स्नाइडर अबिगेल को वहीं पर मार डालो। गाराकर कहते हैं कि डार्क स्नाइडर कोई लापरवाही मत करना, अबिगेल कहते हैं कि डार्क स्नाइडर तू अभी डरने वाला है, जब तू जिंदगी और मौत के बीच आएगा। डार्क स्नाइडर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। डार्क स्नाइडर का गोलम ने एक जोरदार वाला पंच मारता है। अबिगेल का चेहरा पूरा टेढ़ा हो जाता है। अबिगेल कहते हैं कि तुझे कैसे पता, इस शरीर पर बस मेरा चेहरा बना हुआ है। डार्क स्नाइडर कहते हैं कि तुझे नहीं पता, मैं डार्क स्नाइडर the genius हूँ। और ये वाली बात सुन के गारा और योको दोनों ही हैरान होते हैं। अबिगेल कहते हैं कि तू बहुत बड़ा खतरा है, तू मेरे मिशन के आगे अपने टांग जरूर घुसेड़ेगा, इसलिए मैं तुझे नर्क में भेज दूंगा। डार्क स्नाइडर आगे बढ़ते हुए कहते हैं कि मेरी डार्लिंग पर अटैक करने की तेरी हिम्मत कैसे हुई, मैं तुझे जिंदा मार डालूंगा। अबिगेल कहते हैं कि चिंता मत करो, मुझे तुम्हारी कमजोरी के बारे में पता है। और साथ ही अबिगेल नई को पकड़ लेता है और कहते हैं कि तुम 15 साल पहले वाले डार्क स्नाइडर होते ना, अभी तक तुम खतरनाक वाले स्पेल करते और मुझे मार डालते, लेकिन तुम बहुत ज़्यादा बदल चुके हो, तुम्हारे अंदर ना प्यार जैसी गंदी वाली फीलिंग्स आ चुकी है, लेकिन एक लड़की ने तुम्हें क्या से क्या बना दिया है। यहाँ पर बहुत सारे नाइट आ जाते हैं और नाइट का कमांडर कहता है कि अबिगेल बहुत ज़्यादा बुरा है, हमें इसे जान से मार डालना होगा। और दूसरा नाइट कहता है कि उसने एक लड़की को बंदी बना कर रखा है, हम चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते। अबिगेल घुटनों पे आ जाता है और कहते हैं कि सरकार मैं हार मानता हूँ, आप मुझे अपना नौकर बना लीजिए, अगर आप दुनिया को तबाह करना चाहते हैं तो मैं आपकी मदद करूंगा सरकार, सरकार मेरी लौती डार्लिंग को मत मारिए। और ये सब कुछ सुनने के बाद अबिगेल जोर जोर से हंसने लगता है और कहते हैं कि ठीक है तुम वहीं पर मर जाओ, मैं नई को बख्श दूंगा, नहीं नई को मैं अपनी डार्लिंग बना लूंगा। डार्क स्नाइडर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है। डार्क स्नाइडर का गोलम एक जोरदार वाला पंच मारता है और नई नीचे गिर जाती है। डार्क स्नाइडर नई को पकड़ लेता है। अबिगेल कहते हैं कि तू धोखेबाज है, तूने मुझे धोखा दिया। डार्क स्नाइडर बहुत ज्यादा गुस्से में होता है और कहते हैं कि मैं तुझे यहीं पर मार डालूंगा। और नई बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और डार्क स्नाइडर से चिपक जाती है। योको सोचने लगती है कि जरूर वो खुश होगी, कोई उसके खातिर लड़ रहा है। लूशिन का ये वाला रूप मैंने कभी नहीं देखा। डार्क स्नाइडर कहते कि नहीं क्या तुम ठीक हो, और नहीं कहती कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो बिल्कुल ठीक होने के साथ यार ये वाला एपिसोड खत्म होता है। नेक्स्ट एपिसोड अगले के अगले दिन आने वाला है। अगले दिन सामान का एपिसोड आने वाला है। और वैसे भी मुझे बैंक में भी जाना है पिन का पता करने के लिए। मेरी फर्स्ट पेमेंट अभी तक नहीं आई है। बैंक के चक्कर में मैंने बहुत सारे पापड़ बेले हैं। मैंने सोचा है मैं मस्त वाला माइक खरीदूंगा, उसके बाद गेमिंग चैनल की शुरुआत करूंगा। पता नहीं सब कुछ कब होगा, पर मेरी ज़िंदगी बिल्कुल भी अच्छी नहीं चल रही। तो bye bye, tata, see you.